Good morning friends. So friend, ये है मेरी बॉइल्ड वाटर। मैं सुबह सुबह अपनी मॉर्निंग की स्टार्टिंग यही गर्म पानी से ही करती हूँ।
छत पर टहल कर आ गई हूँ मॉर्निंग वॉक करके और मैं ऐसे जगी थी सवा छः सवा छः से भी पहले जगी थी तो थोड़ा मैं आधा घंटा के लगभग मॉर्निंग
और मैं आ गई हूँ अभी किचन में। तो सुबह सुबह मैं अपने किचन को क्लीन करके गैस चूल्हा को अच्छी तरह से पोंछ कर और मैं बना रही हूँ चाय सबके लिए। तो आ जाइए आप लोग भी मेरे साथ चाय पी लीजिए। उसके बाद मैं अपनी सुबह की ब्रेकफास्ट रेडी करने के लिए आज मैं रेसिपी शेयर कर रही हूँ आपसे फूल फूल गोभी कॉलीफ्लावर की सब्ज़ी। तो ये मैं कट करके उबाल ले रही हूँ। उबालने के बाद फिर मैं आलू को भी बॉईल कर ली हूँ एंड प्याज को कट कर ली हूँ, टमाटर, ये सब। और ये देखिए मैं कढ़ाई को चढ़ा दी हूँ, इसमें ऑयल डालूँगी और लहसुन को भी मैं अच्छी तरह से थोड़ा कूट लूँगी। और मैं इसमें डालूँगी, जब मेरी ऑयल गर्म हो जाएगी तो मैं इसमें डालूँगी जीरा, उसके बाद लहसुन, तेज़पत्ता, प्याज, ये सब। और ये देखिए मैं इसे छील ले रही हूँ। तो जो मैं आलू को छील ले रही हूँ उसे मैं अपने हथेलियों से ही दबाकर फोड़ लूँगी। और इसमें मैं सूखी मिर्च भी ऐड करूँगी। और मैं कॉलीफ्लावर डालने के बाद इसमें थोड़ा नमक ऐड करूँगी। तो दो तीन मिनट इसे मैं भुनाने के लिए छोड़ दूँगी ढककर। उसके बाद मैं डालूँगी फिर आलू आलू और टमाटो को एक साथ मैं डाल दूँगी। उसके बाद फिर अपना बाद में फिर स्वाद के अनुसार मैं नमक डालूँगी, फिर हल्दी। उसके बाद जो भी आपकी किचन में मसाला रहती है, बेसिक मसाला रोज़ाना यूज़ का, वो मैं डालूँगी। और टेस्ट अच्छा आने के लिए इसमें आप जो मटन मसाला, मीट मसाला जो भी होती है, चिकन मसाला, एमडीएच मसाला, कुछ भी आप ऐड कर सकते हो, ये बहुत ही अच्छी लगती है।
तो बस मेरी तो सब्ज़ी बनाने की यही है विधि। और आप लोग कैसे बनाते हो? और अगर सब्ज़ी को और भी सुंदर दिखाना है, देखना है तो इसमें आप जो लाल मिर्च यानी कि जो काश्मीरी मिर्च होती है वो आप डाल सकते हो। तो बस इसके, इसे मैं हल्की आँच करके और भून लेती हूँ। उसके बाद जब मेरी हो जाती है सब्ज़ी रेडी, उसके बाद लास्ट में मैं डाल दूँगी धनिया की पत्ती। और आपको अगर सूखी रखनी है तो सूखी भी रख सकते हो, और अगर ग्रेवी वाली रखनी है तो थोड़ा पानी भी ऐड कर सकते हो। तो ये देखिए मेरी तो सुबह की सब्ज़ी ये तो रेडी हो चुकी है। उसके बाद मैं फटाफट रोटी को भी तैयार कर लेती हूँ। और आजकल जो ठंडा का जो टाइम है ना, तो गर्मा गर्म ही सर्व करने में ही आ, सही रहती है और आ, खाने में। तो बस फ्रेंड, मैं आज यही शेयर कर रही थी आपसे। तो आपको कैसी लगी ये मेरी रेसिपी तो ज़रूर बताइएगा। आप लोग भी ऐसे ही बनाते हो क्या? और मैं फटाफट रोटी तैयार कर ले रही हूँ। तो फिर मैं मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में फ्रेंड, तब तक के लिए bye bye and safe your body and thank you for watching.
और इसे नींद भी आ रही है।